और फिर भगवान कहते हैं कि जो अनन्य भाव से मेरे दिव्य स्वरूप का ध्यान करते हुए निरंतर मुझे याद करते हैं, उनकी आवश्यकताओं को मैं पूरा करता हूं। ये गारंटी भगवान के सिवाय तो और कोई नहीं ले सकता है। और जितना प्यार से भगवान को याद करो, तो जैसे दुनिया में भी कहा जाता, याद से याद मिलती है। हम किसी को प्यार से अगर याद करते हैं तो वो भी हमें याद करता है। थोड़ी देर में फ़ोन आ जाता है, पूछेंगे भाई कैसे याद किया, बस आपकी याद आ गई। तब उस समय ऐसा महसूस होता है कि अरे दिल से हम याद ही कर रहे थे और दिल से याद किया तो देखो याद का प्रत्युत्तर मिला कि उस व्यक्ति ने भी फोन कर दिया। तो इस तरह से भगवान को भी जब हम दिल से याद करते हैं, अनन्य भाव से याद करते हैं, इतना प्यार से याद करते हैं, तो वो भी हमें याद करता है। और इतना ही नहीं, लेकिन वो गारंटी लेता है कि आपकी जो आवश्यकताएं हैं उन आवश्यकताओं को भी मैं पूरा कर देता हूँ। कई बार जीवन में कई लोगों ने ये अनुभव किया होगा कि कोई मुसीबत में है और जब देखते हैं कोई व्यक्ति हमें मदद नहीं कर सकता है, और उस समय दिल से भगवान को याद करो, दिल से, अनन्य भाव से बस उसको याद करो। अचानक कहाँ से कोई ऐसे जैसे फरिश्ते के रूप में कोई आ जाता है, व्यक्ति ही आ जाता है, मदद करके चला जाता है। उसके जाने के बाद महसूस, अरे हमने तो उसका नाम भी नहीं पूछा, हमने तो वो कहाँ रहता है ये भी नहीं पूछा, उसका फोन नंबर तक नहीं लिया, लेकिन जो दिल से याद किया ना, तो भगवान उसकी आवश्यकता को उस वक्त उस व्यक्ति को माध्यम बना करके उसकी पूरी कर देता है। ये कई बार कई लोगों को अनुभव होगा, लेकिन उसके बाद हम भूल जाते हैं। दुनिया में कोई व्यक्ति अगर मदद करे तो कितनी बार thanks मानते रहते हैं, हर बार कितनी जगह उसका गायन करते रहते हैं कि ये व्यक्ति ने मेरी आवश्यकता को पूरा किया, मेरे समय पर मुझे मदद किया, कितने लोगों को सुनाते हैं। और भगवान जो बिना बोले आकर के ऐसे मदद करके चले जाते, कभी उसका thanks भी मानते हैं या कभी किसी को सुनाया भी हमने कि भगवान ने कैसे मुझे समय पर मदद किया।
करके तो देखिए, शायद इतना प्यार उत्पन्न होगा अंदर से भगवान के प्रति भी, और जब इतना प्यार उत्पन्न होगा तो भगवान भी कैसे उसको रिस्पॉन्ड नहीं करे। तो इसीलिए भगवान कहते हैं, जो अनन्य भाव से मेरे दिव्य स्वरूप का ध्यान करते हुए निरंतर मुझे याद करते हैं, उनकी आवश्यकताओं को मैं पूरा करता हूँ और जो कुछ भी उनके पास है उनकी रक्षा भी करता हूँ। कितनी बड़ी गारंटी है। आवश्यकता को पूरा करता है और जो कुछ भी है उसकी रक्षा भी करता हूँ। मुझे एक घटना याद आती है ऐसे समय पर कि एक माताजी थी। उस माताजी के पास जो जो भी कुछ था, पूंजी, है ना, थोड़ा पैसे था, कुछ सोना था और कोई नहीं था उसका। तो उसने सोचा कि जो कुछ भी है मैं ईश्वर को अर्पण कर देती हूँ। रात को उसने सारी पोटली बांधी और बांध करके जो भी उसके पास था, सुधा में चावल जितना, पोटली बांधी और उसने सोचा कि चलो मैं जब जाऊंगी तो लेके जाऊंगी अपने साथ में, और अपनी बैग तैयार किया और रात को सो गई वो पोटली रख के। रात में उसके घर में चोर आए। चोर ने सारा घर जैसे ऐसे तहस नहस कर दिया हो अंदर से, हर अनाज के डब्बे खाली कर दिए, सब कुछ खाली कर दिए कि जरूर ये बुढ़िया के पास कुछ तो होगा, धन माल होगा, सोचते हुए सारा उलट पुलट कर दिया। माता जी सोई हुई थी, उस कमरे में नहीं गए तो उसको पता भी नहीं चला। कान से थोड़ा ऊंचा सुनती थी तो ये भी नहीं पता चला कि घर में कोई चोर घुसा हुआ है। सोई थी वो। जिस बैग के अंदर उसने अपनी पूंजी रखी हुई थी, उस बैग को भी उठा खोल करके सारा सामान निकाल करके देखने लगे। लेकिन बुढ़िया ने उस पोटली को अपनी साड़ी के अंदर ऐसे छुपा कर रखी थी। वो साड़ी भी निकाली, लेकिन वो साड़ी के अंदर से वो बाहर गिरा नहीं और सारा मैदान करके फिर चले गए चोर। जो कुछ भी हाथ लगा उनके, हाँ, कुछ इलेक्ट्रॉनिक चीज़ें थी, टीवी था, ये था, वो उठा करके लेके गए। दूसरे दिन सुबह में माता जी जब उठती है, सारा घर देखती है, अरे ये कौन चोर आए। एकदम उसको याद आया मेरी पोटली।
देखने गई तो पोटली सुरक्षित थी। इतनी खुशी हुई उसको कि अरे देखो भगवान ने कैसे मैंने सच्चे भाव से ये सोचा था कि मैं इसको ईश्वर अर्पण करूं, तो मेरी ये पूंजी जो थी उसको चोर के हाथ लगने नहीं दिया। तो आवश्यकता को भी पूरा करता है और उन भक्तों के पास जो कुछ भी है उसकी रक्षा भी वो करता है। तो यही बात यहाँ गीता के अंदर भगवान ने कही। सोचने की बात है, युद्ध का मैदान है और ईश्वर कैसे जो अनन्य भाव से भक्ति करने वाले हैं उसकी रक्षा और सुरक्षा करते हैं, ये बात सुना रहे हैं। कहने का भावार्थ ये कोई हिंसक मैदान तो है ही नहीं, लेकिन जीवन के संघर्ष वाले क्षेत्र के अंदर जब व्यक्ति अनेक प्रकार के संघर्षों से गुजरता है तो भगवान उसको बताते हैं कि किस तरह तू भगवान को अपना सारथी बना ले, और जब भगवान को अपना सारथी बना लेगा तो फिर कैसे वो सहजता से, सरलता से जीवन को पूरा कर सकता है।